पाकिस्तान की एक महिला विधायक ने कथे तौर पर वारल हो रहें एक अशलील वीडियो के साथ खुद को साइबर अपरात का शिकार पाया पाकिस्तान के पंजाब के तक्षीला विधान सबाक्षेतर से पाकिस्तान मुस्लिम लेग नवास की विधायक सानिया आशिक ने पुलिस में शिकाहत दर्ज कराई थी लंबी जाज के बाद पुलिस ने हाल ही में एक व्यक्ति को गिरफतार किया लेकिन अभी तक इस बारे में कोई जानकारी नहीं मिली है खबरों के मताबित सानिया को इस वीडियो के बारे में पिछले महीने पता चला था जब उसे इसके बारे में पता चला तो उसने सरकार और केंद्रे जाज एजनसी को पूरी बात पताई जो अक्टूबर के अंत के आसपास हुई पाकिस्तान के IR News की रिपोर्ट के मताबित 26 अक्टूबर को उसानिया आशिक ने संगिय जाच एजनसी को शिकायत दर्च कराई थी उन्होंने आरोप लगा था कि सोशल मीडिया पर कई दिनों से एक अशलील वीडियो वारल हो रहा था सोशल मीडिया पर यह दावा किया जा रहा है कि वीडियो में दिख रही महिला वही है लेकिन विधायक ने इन दावों का जोरदार खंटन किया है और अपने उत्पीडन के बारे में सोशल मीडिया का सहारा लिया है विदायक ने इसकी शिकायत इमरान खान की केंदर सरकार से भी की थी शिकायत दर्च होने के बाद पंजाब प्राम्त पुलिस की और FIA ने जाज शुरू की जो करीब तीन हफते तक चली पुलिस ने लाहोर से एक व्यक्ति को गिरफतार किया है लेकिन उस व्यक्ति की पहचान उजागर नहीं की गई है पुलिस ने यह भी पुष्टी नहीं की कि वीडियो में दिख रही महिलास सानिया है या कोई और अब तक यह ग्यात है कि पुलिस ने केवल यह कहा है कि एक नई प्राथमी की दर्च की गई है और आगे की जाच की जा रही है कुछ मीडिया रिपोट्स में दावा किया गया है कि सानिया ने कहा है कि उन्हें धमकी भरे फोन आ रहे है बताया जा रहा है कि सानिया पूर्व प्रधान मंतरी नवाज शरीफ की बेटी मरियम नवास की करीबी दोस्त है सानिया कई मुद्दो पर इमरान सरकार पर हमलावर रही है इस वक्ती कबरम आपको बता रहे हैं जहां पाकिस्तान की MLA का एक श्रील वीडियो सोशल मीडिया पर बड़ी ही तेज से वारल हो रहा है बाकि जॉइन कारी के लिए और अपडेट के लिए जुड़े रही और देखते रहिए AI News